स्वागत है मित्रों, इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम नई फाइल कैसी बनाई जाए वो सीखेंगे। Windows 8 में हम अलग-अलग तरह की फाइल बना सकते हैं और उस फाइल में हम अपना डेटा स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए हम डेस्कटॉप पर नई टेक्स्ट फाइल कैसे बनाया जाए वो सीखें। डेस्कटॉप पर नई फाइल बनाने के लिए डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करें। राइट क्लिक करते ही एक नया पॉपअप खुल जाएगा। उसके अंदर विविध प्रकार के विकल्प दिए गए होंगे। उसमें से न्यू विकल्प में जाए। न्यू विकल्प में आप किस तरह की फाइल बनाना चाहते हैं वो पूछेगा। आप जिस तरह की फाइल बनाना चाहते हैं वो चयन करें। जैसे कि मैं नई टेक्स्ट फाइल बनाना चाहता हूँ तो मैं यह टेक्स्ट फाइल पसंद करूँगा। क्लिक करते ही डेस्कटॉप पर एक नया टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बन जाएगा। आप अब इस डॉक्यूमेंट को नाम दे सकते हैं, क्योंकि इस डॉक्यूमेंट का नाम ऑलरेडी सिलेक्टेड है। आप कीबोर्ड पर टाइप करके इस फाइल का नाम बदल सकते हैं। मैं मेरी फाइल का नाम my file दे रहा हूँ। फाइल का नाम लिखने के बाद अपने कीबोर्ड से एंटर की प्रेस करें तो आपकी फाइल बन जाएगी। इस फाइल को खोलने के लिए फाइल पर डबल क्लिक करें। डबल क्लिक करते ही बाय डिफ़ॉल्ट जो प्रोग्राम इस फाइल के लिए होगा वो खुल जाएगा। यह फाइल टेक्स्ट फाइल है, इसलिए हम इस फाइल के अंदर टेक्स्ट स्टोर कर सकते हैं। तो मैं लिख रहा हूँ this is my text file in Windows 8।
इस फाइल को सेव करने के लिए आप फाइल मेनू का प्रयोग कर सकते हैं। फाइल मेनू में जाके सेव विकल्प पर क्लिक करें या फिर अपने कीबोर्ड से कंट्रोल और एस की एक साथ दबाएं। आपकी फाइल सेव हो जाएगी। फाइल को क्लोज करने के लिए इस क्लोज बटन को दबाएं। फाइल को फिर से ओपन करने के लिए डबल क्लिक करें तो आपकी फाइल दिखाई देगी। तो इस तरह से आप Windows 8 में फाइल को बना सकते हैं और फाइल के अंदर कंटेंट ऐड कर सकते हैं। धन्यवाद।